ठीक मेरे पीछे जो तस्वीर आप देख रहे हैं वो ऐतिहासिक है। कारगिल की लड़ाई की ऑपरेशन 4875 के पहले की है ये तस्वीर। इस एक तस्वीर में, इस मूर्ति में दो परमवीर एक साथ हैं, उसी पलटन के कमान अफसर के साथ, कैप्टन विक्रम बत्रा। ये दिल मांगे मोर कारगिल की लड़ाई में ऐतिहासिक हो चुकी थी ये लाइन। उस समय राइफलमैन, अब सूबेदार संजय कुमार परमवीर चक्र विजेता हैं दोनों, और बीच में उस समय लेफ्टिनेंट कर्नल और अब लेफ्टिनेंट जनरल वाई के जोशी, जो कमांडिंग ऑफिसर थे तेरहवीं बटालियन जम्मू और कश्मीर राइफल्स के। ये मेरा सौभाग्य रहा है कि कारगिल की लड़ाई के दौरान 1999 में मैं इन वीर योद्धाओं से मिला था। मश्को घाटी में जब ये ऑपरेशन पर जा रहे थे या एक ऑपरेशन के बाद आए थे, कुछ समय इनके साथ बिताने का सौभाग्य मुझे मिला था। और आज 19 वर्ष बाद ये मेरा सौभाग्य है कि वो वीर और वो परमवीर हमारे साथ है। हम बात कर रहे हैं सूबेदार संजय कुमार परमवीर चक्र की। स्वागत है आपका आज तक पर, भारत तक पर।
Thank you.
हमारे साथ है सूबेदार जीवन कुमार। कारगिल की लड़ाई में ये भी उसी पॉइंट फोर एट सेवन फाइव के ऑपरेशन में हिस्सा थे, उस ऑपरेशन का सूबेदार संजय कुमार साहब के साथ थे, और हवलदार रूपलाल आप भी उस ऑपरेशन का हिस्सा थे। और आज 19 वर्ष बाद हम अपने देशवासियों के लिए वो ऑपरेशन, कारगिल की वो लड़ाई, वो कहानी एक बार फिर ला रहे हैं उन्हीं वीरों और परमवीर के साथ। संजय साहब, सबसे पहले आपसे वही वही बात की, कारगिल की वो लड़ाई इतनी कठिन क्यों थी पॉइंट फोर एट सेवन फाइव की?
देखिए, लड़ाई कारगिल की जितनी भी थी सारी कठिन थी वैसे तो, क्योंकि वो इलाका ही कुछ ऐसा था कि पहाड़ी इलाका था, बिल्कुल पथरीला इलाका था। और सबसे बड़ी बात है कि वहाँ पे जो ऊपर जैसे जैसे आप चलते जाओगे वैसे वैसे ऑक्सीजन की कमी रहेगी, चलने के लिए रास्ता नहीं आपको मिलेगा, तो डिफ़िकल्ट तो पूरा इलाका था वहाँ पे।
वो मिशन इम्पॉसिबल कहलाता था। आपको टास्क क्या दिया गया था जब आप लोग वहां द्रास पहुंचे, मश्को घाटी पहुंचे? द्रास के बारे में एक बात हम दर्शकों को बता दें कि वो पूरी दुनिया में दूसरा सबसे ठंडा स्थान है, जहां सर्दियों का तापमान शून्य से साठ डिग्री नीचे जाता है।
हमें टास्क मिला था 5140 को कैप्चर करने का। तो उससे पहले टू राजरेफ जो कि हमारे साथ आई थी, उसने टोलिन के ऊपर कब्जा कर चुका था। उसके बाद 5140 के ऊपर ब्रेवो और डेल्टा कंपनी को कैप्चर करने का टास्क मिला, जिसमें दोनों कंपनीज को दाहिने बाएं से 5140 के ऊपर अटैक करने का टास्क मिला, जिसमें ब्रेवो कंपनी की कमांड संभाली हुई थी मेजर एस एस जम्वाल और डेल्टा कंपनी की कैप्टन विक्रम बत्रा ने। उस टाइम पर हम दोनों कंपनियों ने अलग अलग दिशा से फाइव वन फोर ज़ीरो के ऊपर चढ़ाई की, जिसमें हमारे को फायर सपोर्ट आरटी दे रही थी। जैसे हम नज़दीक पहुँचने वाले थे, तीन सौ से चार सौ मीटर नज़दीक रह गए, तो हमारी ही आरटी से कुछ हमारे सेल स्प्लेंडर हमारे पर आने शुरू हो गए, जिससे फायर को शिफ्ट करना पड़ा और नज़दीक पहुँच के हमने ब्रेवो कंपनी ने फाइव वन फोर ज़ीरो के ऊपर कब्जा करने से पहले उनको पता चल गया कि फ़ौज नज़दीक पहुँच गई है। तो हमारे जितने भी नेट से रेडियो सेट थे वो हमारे मलाप के ऊपर थे। तो सभी ने बोला कि हम जहाँ से आ रहे हैं, हम जहाँ से आ रहे हैं। तो इस प्रकार से वो थोड़े पजल हो गए और उन्होंने जब देखा हमारे को नज़दीक पहुँच गए तो उन्होंने हमारे ऊपर वहाँ से ग्रेनेड्स भी फेंके और ऊपर से खड़े होकर फायरिंग भी की, जो कि पत्थर ज़्यादा होने की वजह से हमारी वहाँ कोई कैजुअलिटी नहीं हुई ब्रेवो कंपनी।
बहुत ही कठिन ऑपरेशन था, चाहे वो ब्रा, ब्रावो कंपनी का ऑपरेशन था या डेल्टा कंपनी का, दोनों जो कॉल साइन थे बहुत इंटरेस्टिंग थे। लेफ्टिनेंट कर्नल वाई के जोशी उस समय द्रास में थे, दो young company commander captain Jamwal और कैप्टन विक्रम बत्रा, एक ओया या एक का कॉल साइन था विक्ट्री साइन और एक का ये दिल मांगे मोर।
दिल मांगे मोर।
तो आप कौन सी कंपनी में थे?
ब्रेवो कंपनी में।
आप ब्रावो कंपनी में थे। तो दो तरफ से हमला किया था पॉइंट फाइव वन फोर जीरो पर। बहुत कठिन चढ़ाई, तोलोलिंग तो जीत चुकी थी भारतीय सेना 12-13 जून की रात, और ये कारगिल की लड़ाई में पहली जीत थी। इससे पहले दुश्मन को खदेड़ पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। जहां हमारी टुकड़ियां जाती थी दुश्मन कभी इसी पहाड़ी पर, कभी उस पहाड़ी पर, कभी यहां से एमएमजी फायर आता था, कभी वहां से आरटी फायर आता था, कभी वहां से मोटर खुलता था। और ऐसी परिस्थिति में तोलोलिंग की जब विजय हुई, तोलोलिंग की विजय टू राजरिफ मेजर विवेक गुप्ता, उनको वो विजय मिली थी। उसके बाद अगला टास्क और कठिन आपको था 5140 का।
सर तो उसमें हमें टास्क मिला तो जैसे हमें पता लगा कि अभी फाइव वन फोर ज़ीरो में जाना है तो हमने अपनी तैयारी की और जैसे आदेश मिले तो उसके ऊपर हमने कार्रवाई कर
लेकिन दुश्मन ऊपर से पत्थर भी बरसा रहा था, गोलियां भी बरसा रहा था, ग्रेनेड भी मार रहा था।
दी। जी जी मार रहा था तो उसमें हमारा दिल बिल्कुल विचलित नहीं हुआ मतलब एकदम एक था कि हमने अपने देश के लिए कुछ करना है।
आपका, आपका युद्ध घोष क्या है?
युद्ध घोष हमारा दुर्गे माता की जय।
तो दुर्गे माता की जय के युद्ध घोष के साथ, तो इसे वॉर क्राई कहते हैं, आप लोग आगे बढ़े। फाइव वन फोर जीरो की जीत बहुत ही अहम थी, विक्रम बत्रा की वो लाइन। आइए ये इस बीएमपी के साथ साथ हम लोग चलते भी रहते हैं। अ, ये दिल मांगे मोर, पूरी दुनिया में ये लाइन बहुत प्रचलित हो गई थी, क्योंकि ये दिल केवल कैप्टन विक्रम बत्रा परमवीर चक्र का दिल मोर नहीं मांग रहा था, ज्यादा नहीं मांग रहा था, पूरे देश का दिल और ज्यादा मांग रहा था कि हमको पाकिस्तान को खदेड़ना है, हमको जीत हासिल करनी है।
नहीं, वो तो बात सही है क्योंकि हमेशा लड़ाई के बीच में एक चीज़ देखी जाती है कि जवानों का मोराल कैसे अप करना है। वो एक लीडरशिप पे डिपेंड करता है कि आपका कमांडर उस तरीके, किस तरीके से अपने ट्रुप्स को लीड कर पाता है वहाँ पे। तो बत्रा साहब का वही बात थी कि उन्होंने जो वहाँ पे अपने ट्रुप्स का जो मोराल अप रखा और जो ऑपरेशन वहाँ पे किया बिना कैजुअलिटी से उन्होंने सक्सेसफुल किया। और जब नारा दिया तो सीओ साहब को जब उन्होंने सक्सेसफुल का नारा दिया था, ये दिल मांगे मोर, तो सीओ साहब भी समझ गए थे कि जो कार्रवाई डेल्टा कंपनी ने करनी थी वो कर चुके हैं। और जब उन्होंने कैजुअलिटी के बारे में पूछा तो उन्होंने सिर्फ इतना बोला था नो कैजुअलिटी। तो एक वो दर्शाता है कि एक लीडरशिप किस तरीके की उनकी थी।
एक बहुत इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि इनको शेरशाह कहा जाता था। जीवन कुमार साहब, आप उसी का, का हिस्सा है थर्टीन जैकरिफ का, आप तीनों। तो शेरशाह कॉल साइन था, वायरलेस था। वायरलेस उस जमाने में उन्नीस सौ निन्यानवे में इतना इनक्रिप्टेड नहीं था, यानी दुश्मन भी आपकी बात सुन पाता था, दुश्मन भी आपकी फ्रीक्वेंसी पर आ पाता था। तो दुश्मन यानी पाकिस्तान की सेना, उन्होंने हमारी फ्रीक्वेंसी, भारतीय सेना की फ्रीक्वेंसी देख ली। शेरशाह नाम था विक्रम बत्रा का। फिर क्या हुआ, क्या कहा शेरशाह से पाकिस्तान की सेना ने?
पाकिस्तान की सेना जब उनको पता चला कि शेरशाह विक्रम बत्रा साहब हैं तो वो डरते थे। तो जो भी मतलब उस ऑपरेशन के दौरान चाहे डेल्टा कंपनी चाहे ब्रेवो कंपनी, तो सब मतलब हंसते रहते थे, हंस के बात करते थे सभी से कि डरने की कोई ज़रूरत नहीं, हम इसको जीतेंगे।
क्योंकि पाकिस्तान की सेना ने काफी गाली गलौच भी की थी, गाली गलौच भी की थी पाकिस्तान की सेना ने वायरलेस में।
हाँ, ये तो उनका वैसे हर जगह होता था, जब भी लास्ट मोमेंट रहती थी ऑपरेशन की और खासकर जब संगड़ के बाहर और अंदर की जब कार्रवाई चलती थी तो उस टाइम पे वो काफ़ी बातें करते थे, क्योंकि ऑपरेशन वहाँ पे अपनी कैजुअलिटी कम करने के लिए हम लोग उतनी देर का इंतज़ार करते हैं कि हमें फायर सपोर्ट मिलेगा या कार्रवाई मिलेगी तब हम कार्रवाई करेंगे। तो उतनी देर वो बातचीत करते थे कि कैसे और क्या करना है।
जी। अब जीत मिली 5140 पर। विक्रम बत्रा, थर्टीन जैकरिफ के बाकी अफसर, जेसीओ जवान आ, कुछ घायल भी हो गए थे। रेस्ट एंड रिक्यूपरेशन के लिए आप लोग मतायन, गुमरी और मतायन के बीच थे?
जी जी, मतियान में भी रहे और गुमरी में भी रहे।
जी, वहीं आपसे परिचय हुआ था, वहीं आप लोग से मुलाकात हुई थी पहली बार।
मटियान में मटियान में थे।
सर सर
हाँ जी।
तो दिल मांगे मोर कह के विक्रम बत्रा तो नीचे आ गए थे, लेकिन ऑपरेशंस अभी और भी चलने थे और ऑपरेशंस और चलते भी रहे। तो अब आइए हम लोग बात करेंगे कि किस तरह से उस ऑपरेशन के बाद एक असल मायने में मिशन इम्पॉसिबल जो था वो दिया गया था थर्टीन जैकरिफ को। लेफ्टिनेंट कर्नल वाई के जोशी उस समय वहां पर मश्को घाटी में थे संभवतः, जब ये कहा गया था कि अब पॉइंट फोर एट सेवन फाइव पर हमला करना है।
सर सर ये नहीं, जब फाइव वन फोर जीरो जीत के हम वापस आए थे तो हमें तकरीबन एक हफ्ते का रेस्ट मिला था पूरी बटालियन को। और उस रेस्ट के बाद जो हमें अगला टास्क था उसके लिए हमें ये नहीं एक हफ्ता इसलिए था कि हम लोग अगले ऑपरेशन के बारे में तैयारी कर पाएँ। तो जैसे हमारा जो रेस्ट का टाइम था वो ख़त्म हुआ, तो जब हमें सेकंड ऑपरेशन के बारे में पता चला तो वो था मस्को वैली में पॉइंट फोर एट सेवन फाइव का।
तो उसके बारे में जो जानकारियाँ थी वो सबको दी गई कि किस तरीके से वहाँ पे ऑपरेशन है, कि कैसे हम लोग उसको कामयाब बना सकते हैं। तो वो सारी प्लानिंग करने के बाद कर्नल वाई के जोशी साहब ने अपने कंपनी कमांडर्स को बताई, कंपनी कमांडर ने अपने कंपनी में आके अपने जवानों से शेयर किया। तो उस तरीके से फिर प्लानिंग बनाया गया कि हम इसको किस तरीके से कैप्चर करेंगे।
और ये बहुत कठिन ऑपरेशन था क्योंकि खड़ी चढ़ाई और दुश्मन संभवतः इस एक पोस्ट से 4875 के जिस कॉम्प्लेक्स में था बत्रा टॉप जिसको अब नाम दिया गया है, उससे काफी दूर तक देख सकता था हमारे इलाके में।
सर देख सकते थे और जब वहाँ पर हमला करने की प्लानिंग की गई, वहाँ पर हमने सबसे पहले फायर बेस इस्टेब्लिश किया, क्योंकि जब तक फायर बेस नहीं लगा लगाते तब तक हम कंपनी को आगे एडवांस नहीं करवा सकते थे। तो हमारा जो एक अफसर फायर बेस के ऊपर रहता था, जो कि आगे मलाब में रहता था, तो हम अपनी जितने भी मशीन गन है और एजियल ऑटोमेटिक ग्रेनेड लॉन्चर वो हम एक फायर बेस के ऊपर लगाते थे और एक एमएमजी और एक एजियल जो हम कंपनी अटैक के लिए जा रही है उसके साथ कंपनी के साथ बीच में अटैच करते थे, ताकि कंपनी को नज़दीक से फायर सपोर्ट दे दिया जा सके। और जैसे कंपनी नज़दीक पहुंच जाती थी पोस्ट के पास, तो उस टाइम पर फिर जो फायर फायरिंग अफसर वहाँ पर फायर बेस के ऊपर है वो फायर शिफ्ट करवाते थे।
दुश्मन आप पर पत्थर भी बरसा रहा था, गोलियां भी बरसा रहा था।
पत्थर बरसा रहा था, गोलियां बरसा रहा था और साथ में मतलब हमारा जो खाने का जो वो था वो भी हमारे पे इतनी एनर्जी भी नहीं रह रही थी, तो उससे वो हमें कठिनाई ज़्यादा आ रही।
सही बात है, क्योंकि सही बात है, जब ऑपरेशन के लिए सेना की ये टुकड़ी जा रही थी तो मेरे ख्याल से आपको तीन दिन का राशन दिया गया था, बहत्तर घंटे का राशन दिया गया था।
मैक्सिमम बहत्तर घंटे का हमारे पास रहता है, तकरीबन एक से डेढ़ के जी का शक्करपारे बनाते हैं हमारे फ़ौज में। तो उसी से हमें बहत्तर घंटे तक, अगर हम उसको बहत्तर घंटे तक भी तब है आगे, तब आएगा जब आप उस ऑपरेशन को सक्सेसफुल करोगे। यानी जो टास्क आपको दिया है उसको बहत्तर घंटे से पहले तो आपने करना ही करना है, लेकिन अगर आप उसको टाइम से पूरा नहीं कर पाए तो तब तक आपके पास पीछे से राशन नहीं आएगा। यानी जिस दिन आप यहाँ से मूव करके उस ऑपरेशन के लिए, तो जो आपके पास राशन है वो आपको लास्ट टाइम तक, जब तक आप वहाँ पे अटैक करके उसको बर्बाद नहीं कर सकते, कर देते, तब तक आपके पास सप्लाई आना मुश्किल है।
क्योंकि दुश्मन आपके सप्लाई रूट को भी टारगेट कर रहा है। अच्छा, ये जो मेडल है जिसको बड़े गर्व से पूरा देश देखता है, ये है परमवीर चक्र। ठीक इसके पीछे बगल में है वूंड मेडल, यानी आपने देश के लिए रक्त बहाया है। लेकिन मैं चाहूंगा कि हमारे दर्शक, हमारे देशवासी ये दोनों हाथ देखें, क्योंकि इन हाथों ने एक लाइव फायरिंग मशीन गन, दुश्मन की मशीन गन जो आग उगल रही थी, अपने साथियों को बचाने के लिए इन्होंने इन्हीं हाथों से उस आग उगलती मशीन गन को पकड़ा था अपने हाथों से।
सर यानी वो मौका था एक उस टाइम पे, क्योंकि अगर हम उस चीज़ को नहीं करते उस टाइम पे तो हमारी कैजुअलिटी ज़्यादा हो सकती थी।
नहीं तो आप बंकर से बंकर चढ़ के ऊपर तक पहुंचे और आपने देखा वो मशीन गन नेस्ट से, उस संगड़ से वो मशीन गन आग उगल रही थी, मतलब फायर कर रही थी दन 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 आपके आदमियों पर।
हाँ, जब हम एडवांस कर रहे थे तो वही दो गने थी जो हमें और बाकी सेवनटीन जाट को दोनों को परेशान कर रही थी, कैजुअलिटी हो रही थी। तो जब हम एडवांस करते करते ऊपर तक पहुँचे तो जो मेरा बडी था उसने ग्रेनेड फेंका जिससे कि उनकी कैजुअलिटी हुई, तो गन कुछ समय के लिए फायर करना बंद कर गई। तो उस टाइम मैंने वो तो कंटिन्यू फायर कर रही है, तो उसके तो आप लगा सकते हैं आइडिया, इसलिए हाथों में पट्टियाँ बांधी थी ताकि हाथ ना जले।
लेकिन गर्म था लोहा। ये आपको कहीं सिखलाई मिलती है क्या? ये सिखलाई थी कि हाथ में पट्टी बांधो और
नहीं सिखाया, देखिए ये तो फौज का एक टैक्टिस है, यानी अब फौज को यानी किस टाइम पे क्या करना और कैसे करना वो हम ट्रेनिंग के दौरान हम वो चीज़ें सीखते हैं।
लेकिन ये आपके मन में ये आइडिया आया कि मैं अपने हाथ में पट्टी बाँध लेता हूँ ताकि जले नहीं।
आइडिया यानी लड़ाई बोलते हैं ना कि जब दुश्मन की गोली शुरू हो जाती है तो आइडिया अपने आप आते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अगर आप तब तक जीवित हो जब तक आ, उसको नहीं मार देते हो आप। अगर उसको मार देते हो तो आप उसके पास सेफ है, और वो अगर सेफ रह गया तो आप सेफ नहीं है। तो हम अपने आप को बचाने के लिए वो कार्रवाई करते हैं। तो हमें जो उस टाइम लगता है कि मैं ये करके आ, कुछ कर सकता हूँ या अपने आप को या अपने साथियों को बचा सकता हूँ, तो वो करना वहाँ पे बेटर है।
तो इन्होंने अपने हाथ पे पट्टियाँ बांधी, मशीन गन, वो लाइव आग उगलती मशीन गन को इन्होंने आ, उसके बाद निकाला, ग्रेनेड फेंका उस मशीन गन नेस्ट में और तीन पाकिस्तानी मारे।
सर तो ये तो आ, मैं जैसे आपको बोला कि कुछ मौका था, अगर वो टाइम हम छोड़ देते तो हमारी कैजुअलिटी ज़्यादा होती। तो हमें वो सबसे पहले वही था मेन टास्क कि अगर वो हट जाती वहाँ से तो हमारी कैजुअलिटी कम हो जाती और हमारा जो एडवांस है वो जारी रख सकता था।
उसके बाद आपने दो और आतंकवादी, दो और पाकिस्तानी सिपाहियों को मारा।
हाँ, वो उसके बाद जो नेक्स्ट संकट था उसके ऊपर हमने दोबारा से अटैक किया वहाँ पे जाके, तो वहाँ पे वो भाग रहे थे दोनों, तो उनको भागते हुए वहाँ से मारा था हमने।
और उसके बाद पाकिस्तान के पांव उखड़ गए।
यानी पाँव तो हमने फर्स्ट बंकर से ही उखाड़ना शुरू कर दिए थे, क्योंकि फर्स्ट बंकर उनका मेन रहता है कि जिसके ऊपर उनकी सबसे ज़्यादा पावर रहती है और सबसे ज़्यादा जोर भी वहाँ पे रहता है उनका। अगर आप फर्स्ट संकट उनका ले लेते हैं तो उनका प्रेशर बन जाता है और वो पीछे उखाड़ने के लिए, उनके पाँव उखाड़ने के लिए हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। फिर
आपको कितनी गोलियाँ लगी थी इस ऑपरेशन में?
मेरे चार गोलियाँ हैं, दो इधर घुटने में है और दो साइड में है।
ये था ऑपरेशन 0.4875 का, और ये देश के इतिहास में, सेना के इतिहास में पहली बार है जब एक ऑपरेशन के लिए, एक लड़ाई के लिए, एक ही पलटन के दो योद्धाओं को परमवीर चक्र से, देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है युद्ध भूमि में, उससे नवाजा गया हो। और आज भी 19 वर्ष बाद कैप्टन विक्रम बत्रा मरणोपरांत और सूबेदार संजय कुमार अपनी मौजूदगी से देश को, भावी पीढ़ियों को प्रेरित कर रहे हैं। आपने हमसे बात की, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जीवन कुमार साहब, Thank you.
Thank you, thank you.
Ruplal साहब, हवलदार रूपलाल, बहुत बहुत धन्यवाद। और यही है वो वीर और परमवीर जो भावी पीढ़ियों को भी प्रेरित कर रहे हैं ताकि हम हमेशा इंडिया फर्स्ट रखें, हमेशा अपने देश के लिए जिए। कैमरामैन कृपाल सिंह और विवेक महिंद्रा के साथ गौरव सावंत, आज तक।
अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो सब्सक्राइब करिए भारत तक और दाहिने कोने में जो बेल आइकन आपको दिख रहा है उसको जरूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें।